नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Worlds Green में। आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ पीली सरसों की कुछ उन्नत किस्मों के बारे में। कुछ Hybrid किस्में हैं और कुछ आपकी Desi variety की किस्में हैं, उनकी आपको जानकारी देने वाला हूँ कि कौन सी वैरायटी में कितना उत्पादन होता है, कितने समय में वो पकती है, कितने पानी की उसको ज़रूरत है, कौन सी रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली वैरायटी है और उसमें तेल परसेंटेज क्या है, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको Hybrid variety के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। ये न्यू वैरायटी है और इनको आप अपने खेतों में अच्छे से उगा सकते हैं और इनसे अच्छा उत्पादन भी पा सकते हैं। तो कौन-कौन सी वैरायटी है वो? तो Hybrid सीड के अंदर पहली वैरायटी जो आती है पीली सरसों की, वो आती है गोल्डी। गोल्डी नाम से आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी। पकने का जो समय है इसका नब्बे से पचानवे दिन में ये पक के तैयार हो जाती है। बुआई का समय है इसका सितंबर से नवंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। साथ में इसकी आप अगेती और पछेती दोनों तरह से बुआई भी कर सकते हैं। इसका जो पानी की ज़रूरत होती है, तीन पानी में ये तैयार हो जाती है हमारी। रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली है इस किस्म है, यानी इसमें रस चूसने वाले कीट के प्रतिरोधक क्षमता वाली ये हमारी Hybrid variety है। उत्पादन जो होता है इसका आठ से नौ कुंटल पर एकड़ इसका आपका उत्पादन हो जाता है। तेल की बात करें तो इसके अंदर चालीस परसेंट तक का तेल निकलता है। बीज दर की बात करें जो आपका रिक्वायर होगा आपकी बुआई के लिए तीन किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से अगर आप छिड़काव करके बुआई करेंगे तो तीन किलोग्राम लगेगा। अगर आप लाइन यानी पंक्तियों में आप बुआई करेंगे तो आपका ढाई किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से ये बीज दर लगने वाला है। Hybrid सीड्स की दूसरी वैरायटी जो आती है वो आती है सुपर गोल्डी। ये भी आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी। इसका जो समय है पकने का एक सौ दस से एक सौ बीस दिन में ये पक के तैयार हो जाती है। पौधे की ऊंचाई आपकी एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन सेंटीमीटर रहती है। बुआई का समय जो है सितंबर माह में आप इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अगेती बुआई आप इसकी कर सकते हैं। पानी जो लगता है इसमें तीन पानी आप इसको लगा सकते हैं। शाखाएं इसमें अधिक शाखाएं बनती है क्योंकि अगेती बुआई में आपकी शाखाएं ज़्यादा बनती है, जिस वजह से उत्पादन भी आपका ज़्यादा होता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो माहुआ रोग आपका इसमें बहुत कम ही लगता है। उत्पादन जो है इसका आपका नौ से दस कुंटल पर एकड़ के हिसाब से आप इसका उत्पादन कर सकते हैं। तेल परसेंटेज की बात कर लें तो चालीस से इकतालीस परसेंट इसमें तेल निकलता है इसके बीज से। और जो बीज दर की बात करें तो तीन किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से छिड़काव के रूप में आपका बीज लगने वाला है और 2.6 केजी के हिसाब से पर एकड़ के हिसाब से अगर आप पंक्तियों में बुआई करेंगे तो आपका बीज दर रिक्वायर होगा। तीसरी वैरायटी जो आती है हमारी वो आती है त्रिकुटा की गोल्डन 99। ये भी एक Hybrid सीड्स है और न्यू वैरायटी है ये। इसका जो समय लगता है पकने में सौ से एक सौ दस दिन इसको पकने में लगता है। बुआई का समय आप इसको अगेती और पछेती दोनों तरह से बुआई कर सकते हैं, यानी सितंबर से लेकर दिसंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। जो पानी लगने वाला है इसमें चार पानी लगता है इसकी बुआई में। उत्पादन जो होता है इसका सात से आठ कुंटल पर एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन होता है। तेल परसेंटेज जो होती है इसके अंदर बयालीस से तिरालीस परसेंट इसके अंदर तेल निकलता है। बीज दर जो है आपकी डेढ़ किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इसमें बीज दर लगता है।
दाना जो लगता है आपका, इसका दाना होता है मोटा, पीला और वजनदार होता है। प्राइस जो आता है आपको मार्केट में इसका तीन सौ रुपये पर केजी के हिसाब से आपको ये सीड्स आसानी से मिल जाएगा। तो ये थे कुछ Hybrid सीड्स। अब बात कर लेते हैं Desi variety, यानी जो आपकी पुरानी वैरायटी है उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहली वैरायटी आती है आप के एट्टी एट। ये एक Desi variety है और ये उन्नीस सौ अठहत्तर से अब तक बोई जा रही है। इसका जो समय लगता है पकने में 125 से 130 दिन में ये पक्के तैयार हो जाती है। उत्पादन जो इसका होता है 16 से 18 कुंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से इसका उत्पादन होता है। और जो तेल परसेंटेज की बात कर ले, इसके अंदर चौवालीस से पैंतालीस परसेंट तेल होता है। इसी वजह से किसान इसको अब तक बोते आ रहे हैं कि इसमें तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। पानी जो ज़रूरत होती है इसकी चार पानी में ये पक्के तैयार हो जाती है। बुआई का जो समय है इसका, आप सितंबर महीने में इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अगेती बुआई कर सकते हैं आप इसकी। पौधे की जो ऊंचाई हो जाती है तीन से चार फीट तक इसकी पौधे की ऊंचाई हो जाती है। कुछ कुछ पौधे पाँच फीट तक भी चले जाते हैं। तो ये Desi variety काफ़ी अच्छी वैरायटी है क्योंकि इसमें तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। इसके बाद जो आती है आपकी आती है पीताम्बरी। ये भी एक Desi variety है। 2009 से ये अब तक बोती आ रही है, यानी किसान इसको अब तक इसकी बुआई कर रहे हैं। इसका जो समय लगता है पकने में 110 से 115 दिन में ये पक्के तैयार हो जाती है। उत्पादन जो हमें देती है ये 18 से 20 कुंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से हमें उत्पादन दे सकती है। तेल की मात्रा की बात करें तो इस वैरायटी के अंदर बयालीस से तिरालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। पानी जो लगता है इसमें चार पानी लगता है। बुआई आप इसकी अगेती और पछेती दोनों तरीके से आप इसकी बुआई कर सकते हैं। Desi variety के अंदर तीसरी जो वैरायटी आती है वो आती है नरेंद्र टू। ये उन्नीस सौ छियानवे से अब तक किसान इसको बोते आ रहे हैं। इसका जो समय लगता है पकने में 125 से 130 दिन लगता है, तो इसकी आप अगेती बुआई ही कर सकते हैं। उत्पादन जो है आपका सात से आठ कुंटल पर एकड़ के हिसाब से या फिर सोलह से बीस कुंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से आप उत्पादन ले सकते हैं। इसका जो दाना होता है मोटा होता है और वजनदार होता है। तेल परसेंटेज की बात कर लें तो इसके अंदर तिरालीस से चौवालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। पानी तीन पानी इसकी ज़रूरत होती है, तीन पानी की। बुआई का समय जो है आप अगेती बुआई कर सकते हैं। तो ये थी कुछ Hybrid सीड्स और Desi variety. कुछ न्यू वैरायटी हैं और कुछ हमारी पुरानी वैरायटी हैं। किसान भाई अभी भी हमारी पुरानी वैरायटी को बोते हुए आ रहे हैं क्योंकि उसमें तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो मैंने आपको पीली सरसों की देसी और Hybrid दोनों वैरायटी बताई है, तो आप कोई सी भी वैरायटी का चयन कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे और अपने खेत में इसकी बुआई कर सकते हैं। अभी सितंबर का महीना चल रहा है तो आप इसकी बुआई कर दीजिए और इसका उत्पादन आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। Thank you.